Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे Afghanistan के डिप्लोमेट्स Pakistan के जो national anthem थे उसको डिसरेस्पेक्ट किया। अब कैसे किया, क्या किया, ये पूरा जो इन्फॉर्मेशन है आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा। रिसेंटली एक प्रोग्राम में जो Afghanistan के डिप्लोमेट्स है वो जब Pakistan के national anthem play हो रहा था, at that point of time उन लोग स्टैंड नहीं किए, मतलब वो लोग अपने जो कुर्सी था उसी में बैठा रहा, जबकि उन लोगों को रिक्वेस्ट किया गया ऑन the other side वो लोग इसमें कुछ रिस्पॉन्स नहीं किए। हर कोई वहाँ खड़ा था, सिर्फ जो दो डिप्लोमेट्स थे वो लोग बैठे थे, जो एक डिसरेस्पेक्ट शो कर रहा है Pakistan का जो national anthem है उसके लिए। अगर हम लोग हमारे कंट्री इंडिया को देखें तो हम लोग का सोच है अतिथि देवो भव। क्या ये सोच दुनिया के और भी कंट्रीज में है? अगर आप देखें Pakistan को तो Pakistan क्या ये सोचता है कि भाई हम लोग के जो गेस्ट है वो हम लोगों के लिए मतलब देवो भवा है? क्या ये कॉन्सेप्ट Pakistan में भी चलता है? अगर आपको इस बारे में कुछ पता है तो कमेंट कीजिए। अगर आपको इस बारे में नहीं पता है तो ये जो पूरा इंसिडेंट है इसको एक बार सुन लीजिए, आपको बहुत कुछ पता चल जाएगा। तो हुआ ऐसा था कि Pakistan गवर्नमेंट के तरफ से खैबर पख्तून जो एरिया है उस एरिया में एक सेमिनार ऑर्गेनाइज किया गया और इसी सेमिनार में Pakistan गवर्नमेंट अपने तरफ से Afghanistan गवर्नमेंट को इनविटेशन दिया, जहां Afghanistan गवर्नमेंट के दो जो डिप्लोमेट्स थे वो Pakistan में आए और ये जो सेमिनार है ये ज्वाइन किया। अब ये सेमिनार शुरू हो गया और ये सेमिनार शुरू होने के बाद एक टाइम ऐसा आया जब Pakistan का जो national anthem था वो प्ले किया गया। At that point of time जो Pakistan के जितने भी सिटीजन्स थे वहाँ हर कोई खड़ा हो गया। ऑन the other side ये जो दो बंदे थे, मतलब जो दो डिप्लोमेट्स थे Afghanistan के तरफ से, वो लोग यहाँ खड़े नहीं हुए, वो लोग अपना कुर्सी में ही बैठा था। तो बगल में जो सब खड़े हुए थे वो लोग उनको रिक्वेस्ट किया कि देखिए ये Pakistan का national anthem है तो आप एक काम कीजिए, आप खड़े हो जाइए। ऑन the other side वो लोग कुछ इस बात में रिस्पॉन्स नहीं किया। उनमें से एक जो बंदा था वो थोड़ा सा हंस रहा था, वो अपने कुर्सी में ही बैठा रहा। पूरा जो national anthem है वो पूरा national anthem पूरा बज गया, एंड हो गया, मगर फिर भी ये दो बंदा कुर्सी से खड़ा नहीं हुआ। तो आगे जाके ये जो इंसिडेंट है ये Pakistan का national anthem के प्रति या फिर Pakistan के प्रति एक डिसरेस्पेक्ट शो किया। तो एग्जैक्टली ये जो डिप्लोमेट्स थे ये ऐसा क्यों किया, इसके पीछे एग्जैक्ट क्या रीज़न है? आज के डेट में अगर हम लोग देखें डिप्लोमेट्स कोई भी कंट्री के वो पर्सन होते हैं जो डिफरेंट कंट्री के साथ वो कंट्री का जो रिलेशन है उसको मेंटेन करते हैं। भले ही दो कंट्री के बीच में कितना ख़राब रिलेशन हो या फिर कितना अच्छा रिलेशन हो, डिप्लोमेट्स जो है वो अपने तरफ से हर टाइम कांस्टेंट रहते हैं और वो लोग अपने तरफ से एक अच्छा रिलेशन हमेशा मेंटेन करते हैं। ऑन the other side इस बार Afghanistan के जो डिप्लोमेट्स थे उन लोग की तरफ से जब ऐसा कुछ देखा गया तो Pakistan बहुत गुस्सा हो गया। आगे जाके Pakistan इसमें प्रोटेस्ट किया कि भाई ऐसा क्यों किया, आप लोग तो हमारे गेस्ट थे, ऑन the other side आपको ये करने का क्या ज़रूरत है, इसका एक्सप्लेनेशन चाहिए। Pakistan की तरफ से प्रोटेस्ट स्टार्ट हो गया अगेंस्ट Afghanistan के। आपके जो बंदे थे जिन लोगों को हम लोग रिक्वेस्ट किए थे यहाँ आने के लिए, हमारे गेस्ट थे, वो यहाँ आके हमारे ही कंट्री को जो है इस तरह से डिसरेस्पेक्ट किया है। तो ये सब होने के बाद Afghanistan से Pakistan के जो गवर्नमेंट थे उन लोगों ने इस इंसिडेंट का एक्सप्लेनेशन मांगा। अब तो Afghanistan गवर्नमेंट को इसका जवाब देना ही था, तो Afghanistan का जो कॉन्सुलेट थे वो लोग अपनी तरफ से एक लेटर पब्लिश किया जिसमें उन लोगों ने कहा कि भाई Pakistan का जो national anthem है इसको डिसरेस्पेक्ट करने का कोई भी इच्छा हम लोग के पास नहीं था, या फिर ऐसा हम लोग कुछ करना भी नहीं चाहते हैं। ऑन द अदर साइड हमारे जो डिप्लोमेट्स थे, जब आपका national anthem बज रहा था at that point of time वो लोग खड़े नहीं हुए। इसके पीछे मेन रीज़न है म्यूज़िक, क्योंकि आपके जो national anthem है उसके साथ एक म्यूज़िक बज रहा था और हमारे अनुसार मतलब Afghanistan के अनुसार जो म्यूज़िक जो है ये रिलीजन के अगेंस्ट में है। तो ये जो एक्सप्लेनेशन था ये सुन के Pakistan हैरान हो गया और Pakistan इसको नहीं माना। On the other side Pakistan ने अपने तरफ से बोला कि हम लोग इसके अगेंस्ट में एक्शन लेंगे। तो ये एक्सप्लेनेशन सुन के आपको भी हैरानी हो सकता है कि भाई ये कैसा एक्सप्लेनेशन है, म्यूजिक बज रहा था national anthem के साथ। अगर आप कोई भी national anthem कहीं भी प्ले हो रहा है कोई भी कंट्री का, at that point of time उसके साथ तो म्यूजिक रहता है, ये म्यूजिक से क्या प्रॉब्लम है। अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाए तो हम लोग को देखने को मिलेगा Afghanistan में जिस टाइम तालिबान ने टेक ओवर किया था, मतलब तालिबानी government at that point of time वो लोग अपने तरफ से जितना भी म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट थे सबको मतलब इकट्ठा करके सबको तोड़ दिया, सबको पूरा एकदम ख़त्म कर दिया। आज के डेट में भी अगर Afghanistan में कोई भी घर में अगर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट मिलता है at that point of time वो घर जिसका है उसको पब्लिकली पनिश किया जाता है। उन लोगों का कहना है कि ये जो म्यूज़िक है ये रिलीजन के अगेंस्ट में है, इसीलिए ये म्यूज़िक प्ले होना नहीं चाहिए। ऑन द अदर साइड यही लॉजिक जो है वो लोग अपने तरफ से एस्टेब्लिश करने का कोशिश किया था कि वो लोग का जो डिप्लोमेट्स थे वो लोग खड़े नहीं हुए क्योंकि वहाँ म्यूज़िक बज रहा था और म्यूज़िक जो है तालिबानी जो है वो लोग ये म्यूज़िक पसंद नहीं करते हैं। तो ये सब सुनने के बाद हो सकता है कि आपको लगे कि भाई ऐसा भी कंट्री है जहाँ म्यूज़िक नहीं चलता है। आज के डेट में दुनिया भर में जब म्यूज़िक थेरेपी यूज़ हो रहा है, ऑन द अदर साइड ये Afghanistan एक ऐसा कंट्री है जहाँ म्यूज़िक अगर बजता है तो एग्जैक्टली उसको ऐसे पब्लिकली पनिश किया जाता है। ऑब्वियसली ये कंट्री के या फिर तालिबानी जो प्रशासन है उन लोगों के ऊपर डिपेंड करता है। ऑन द अदर साइड ये सब सुनने के बाद Pakistan जो है वो बौखला गया। तो आपको क्या लगता है एग्जैक्टली ये जो लॉजिक है क्या ये वैलिड है? उसके लिए हम लोग को एक बार जानना पड़ेगा प्रेजेंटली Pakistan और Afghanistan का जो रिलेशन है वो कुछ दिन पहले ही Pakistan ने अपने तरफ से Afghanistan में बॉम्बिंग किया है, जिसके वजह से बहुत सारे जो Afghanistan के सिटीजन्स थे उन लोगों का डेथ हुआ है। और Pakistan और Afghanistan का रिलेशन आज से नहीं बहुत पहले से ही बहुत ही मतलब ख़राब कंडीशन में है। On the other side Pakistan के जो डिफेंस मिनिस्टर है वो अपने तरफ से Afghanistan को धमकी भी दे के रखा है कि अभी जो है ये छोटा सा हम लोग अटैक किए थे, आगे जाके हम लोग और भी ज़्यादा एक बड़ा अटैक कर सकते हैं Afghanistan पे। तो नो डाउट Afghanistan और Pakistan का जो रिलेशन है ये काफ़ी ख़राब है। ऑन द अदर साइड इतना ख़राब होने के बाद भी Pakistan ने इनविटेशन भेजा Afghanistan को और Afghanistan के डिप्लोमेट्स जो है वो Pakistan में भी आए और ये इंसिडेंट हो गया।
तो नो डाउट Pakistan इसको ऐसे छोड़ने वाला नहीं है, Pakistan अपने तरफ से स्टेप लेगा। हो सकता है कि नियर फ्यूचर में Pakistan और Afghanistan के बीच में जो वॉर बहुत पहले से ही हल्का फुल्का चल रहा है वो वॉर और भी ज़्यादा एस्केलेट हो और नेक्स्ट लेवल पे जाए। तालिबान गवर्नमेंट भी Pakistan को ऐसा छोड़ने वाले नहीं है। ऑन द अदर साइड दुनिया में ऐसे ही बहुत जगह वार चल रहा है, डिफरेंट कंट्रीज जो है वो वार के लिए रेडी है। एक और पॉइंट हो सकता है जहाँ से वार फिर से इग्नाइट हो। तो होपफुली ये वीडियो आपको अच्छा लगा। अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो और देखना है, मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A U L को जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। जब भी सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिए, क्योंकि वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है। आप जब आप सब्सक्राइब करेंगे उसके बाद अगर आप बेल आइकन में क्लिक कर देते हैं तो जब भी वीडियो आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। On the other side channel में बहुत सारे इंटरेस्टिंग वीडियोस है, जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा आपका लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है उन तक पहुँचता है कि आपको क्या देखना अच्छा लगता है। फिर हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।